So hey guys, welcome back to my YouTube channel Mr. Dkay. And आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। जी हाँ, हम बात करेंगे इस क्वार्टर वन रिजल्ट को लेकर। इसका जो ना क्वार्टर वन रिजल्ट आ चुका है, तो चलिए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं सीधे आपको इसके बारे में बता देता हूँ। तो आप देखोगे हम बात करेंगे इसके कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में, जो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ करोड़ में दे रखी है। यहाँ पर आप देखोगे जून क्वार्टर का कॉलम है और यहाँ पर प्रीवियस मार्च का। तो अगर बात करें टोटल इनकम की, तो अब की बार जो टोटल इनकम हुआ है वो आप देखोगे दो लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ साठ करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में था दो लाख चौदह हज़ार करोड़ का। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो ना रिवेन्यू में ज़बरदस्त जंप देखने को मिला है। अगर बात करें एक्सपेंसेस को लेकर यानी टोटल खर्चे, तो अब की बार जो टोटल खर्चे रहे हैं वो आप देखो एक लाख अट्ठानवे हज़ार करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में थे एक लाख बानवे हज़ार करोड़ के। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो ना इसके एक्सपेंसेस में भी जंप देखने को मिला है। तो अब के बार आप देखोगे इसका जो रिवेन्यू उसके एक्सपेंसेस ज़्यादा है, तो इसका मतलब कंपनी को फिर से प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ है वो भी आप देख सकते हो। Net profit for the period अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे अब की बार जो प्रॉफिट बचा है वो उन्नीस हज़ार चार सौ तिरालीस करोड़ का प्रॉफिट। जी हाँ, ज़बरदस्त कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। प्रीवियस क्वार्टर से आप देखोगे एक हज़ार करोड़ फालतू प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है। जी हाँ, प्रीवियस क्वार्टर में अठारह हज़ार करोड़ का प्रॉफिट हमें देखने को मिला था। तो ये इसका क्वार्टर वन रिजल्ट है और प्रीवियस जून क्वार्टर से भी ज़बरदस्त आया है। आप देख सकते हो क्वार्टर वन रिजल्ट हमें जो ना बहुत अच्छा देखने को मिला है। आने वाले टाइम में स्टॉक हमें जो ना अच्छी रिटर्न निकाल कर दे सकता है। अगर बात करें इसके ईपीएस की तो आप देखोगे छब्बीस रुपये चौवन पैसे और प्रीवियस क्वार्टर में था तेईस रुपये पचानवे पैसे। तो ये इसका क्वार्टर वन रिजल्ट है। न तो कोई कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड अनाउंस किया है और न ही कोई बोनस वगैरह अनाउंसमेंट की है। तो ये इसका क्वार्टर वन रिजल्ट है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे लेटेस्ट क्वार्टर रिजल्टों के बारे में जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And thank you for watching the video.